हेलो दियर स्टुडेंट्स आएम वसीम एमद हीर आज का हमारा टोपिक है डिस अबलेटी पर देखिए मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाया था उसमें मैंने आभी आपको कग्निटिव डिस अबलेटी के बारे में बताया था तो आज मैं आपको इसी के बारे में एक्स्प आपमी भूल जाता है प्रोग्रेस नहीं करता है उसका माइंड सोच नहीं पाता इसपीक अच्छा नहीं कर पाता पहुत सारी प्रोब्लम्स उसको होती है उसे याद नहीं रहता है ठीक है उससे पढ़ने में दिक्कत होती है तो यह process जो है cognitive disability कहलाती है इसके बाद हम बात क जैसा आप इस पोजिशन में देख रहे हैं यह बच्ची कुछ लिखने की कोज़ कर रही है लेकिन इसकी आखों से और इसके हाब हाओ से हमें पता चलता है कि कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम है बोधिक विकास में प्रॉब्लम है यानिके इसकी जो इंटेलेक्च्ट्वल चीज है वो समझ नहीं पा रही है यानिके जोड डाल रही है अपने माइंड पर और इससरह की प्रॉब्लम हमें दिखाई दे रही हैं यहाँ पर उसके हाब हाओ से कि इसे intellectual disability है तीसरी बात करेंगे हम देखे हम यहाँ पर देख रहे हैं यह picture में कि इनके दोनों हाथ disabled है यानि कि इनको physically disability है यह सही से नहीं खड़े हो सकते हैं ना कोई काम कर सकते हैं तो यह physical disability है आईए इसका अब तो रिटन देखते हैं हमें क्या करना है उसमें टाइप्स आफ डिस एबिलिटी अब जो आपका रिटन चैप्टर है वो यह है कि आप सबस्ब्स हैडिंग लिखेंगे कि टाइप्स ऑफ डिस एबिलिटी कितने प्रकार की है सबसे पहले हम बात करेंगे कगनीटिव डिस एबिलिटी की इट इस आ नियूरोजिकल डिस ओडर देखें इस बात को आप ध्यान रखेंगे कि यह एक नियूरोजिकल डिस ओडर है किसी छीज को इस टोर करनी प्रकावट पैदा होती हैं दिस एबिलिटी कान अफेक्ट प्रभावीट कर सकती है एन इरे इन इनifieपस एबिलिटी उसकी ability को, उसकी capability को किस चीज में प्रभावित कर सकती है उसको पढ़ने में, compute करने में, speak करने में या उसको write करने में affect कर सकती है इसे हम cognitive disability कहते है The individuals who have these types of disability अगर किसी को इस तरह की disability है usually have following symptoms उसके अंदर हमें कुछ symptoms देखने को मिलेंगे जिससे हम ये पता लगा सकते हैं कि उसको cognitive disability है आईए जानते हैं इसके बारे में कौन-कौन से वो points हैं जिससे हम पता लगा सकते हैं कि उसे कौन सी problems है और इसे कौन सी disability है चलिए बात करते हैं सबसे पहले memory disorder की यानि कि यादास्त An individual who has auditory problem जिसे auditory problem है और difficulty in remembering something याद रखने में problem है सुनने में problem है that he heard कि वो क्या सुनता है क्या कहता है क्या देखता है before sometimes कुछ समय पहले उसने क्या देखा क्या सुना क्या कहा उसे याद नहीं रहता तो इसे हम कहते है memory disorder तो ये symptoms हमारा किसमा आएगा cognitive disability में दूसरा जो topic दूसरा point है हमारा hyper activity hyper activity में क्या होता है an individual with cognitive disability कोई भी व्यक्ती अगर cognitive disability में है may not have attention for a long period वो बहुत समय तक लंबे समय तक अपनी attention proper नहीं रख सकता ये उसे problem आती है he finds it difficult to stay at one place यानि कि वो एक जगा पर बहुत देर तक रुखने में परेशानी महसूस करता है यानि कि वो एक ही topic पर एक ही चीज़ पर रुख नहीं सकता अती सक्रियता उसके अंदर रहती है यानि कि वो बदलना चाहता है अपना topic इसके बाद हम बात करेंगे डाइलेक्सिया की डिसलेक्सिया भी एक cognitive disability है उसका symptoms है डिसलेक्सिया आईए जानते हैं इसके बारे में कि डिसलेक्सिया क्या है एपठन अगर कोई बच्चा कोई भी व्यक्ति कग्निटिव डिसलेक्सिया भी हो सकता है उसे problem हो सकती है किस चीज में राइटिंग में रेडिंग में और स्पेकिंग एक्सेक्टरा यानि कि बोलने में पढ़ने में और लिखने में उसे problem हो सकती है ये तो ये एक symptoms है cognitive disability का तो ये हुई हमारी cognitive disability जिसमें मैंने आपको पहले फोटो दिखाई थी जिसके अंदर mind चक्रा रहा है हर तरीके से उसमें गरारियां है लेकिन दूसरी फोटो मैंने आपको दिखाई थी एक बच्चा जिसमें सोच रहा है लिखते हुए क्या मतलब बहुत जोर पढ़ रहा है उसके mind पर तो इस तरह का जो मामला है वो आता है आपका intellectual disability में ये दूसरी disability है इसे बोलते हैं intellectual disability इसमें क्या होगा इसमें क्या होगा अगर कोई problem है उसे solve करने में problem है याद करने में problem है reasoning की जो question है उन्हें करने में problem है और इन adaptive behavior उसका behave जो है adaptive होता है which covers a range of everyday social and practical skills indeed this disability is related to the individual's thought उसके विचारों से संबंदित होती है यह ability disability process and communications money learning problem solving and judgment वो निर्णे नहीं कर पाता तो जो हमारी intellectual disability है उसमें हम यह सारी चीजे यह सारी प्रॉब्लम्स देखते हैं यह जज्मेंट नहीं कर पाता कि उससे क्या करना है इसके बाद हम बात करेंगे physical disability physical disability जखे शारी प्रॉब्लम्स होती है जैसे कोई चल नहीं सकता किसी के हाथ बेकार है पैर बेकार है ठीक है तो वो physical disabled कहलाएगा it is a limitation on individual's physical functioning यानिके physical functions जो होते हैं मारी बोडी के उसकी लिमिट होती है यानिके लिमिट से करता है वो हर काम को क्योंकि प्रॉब्लम है उसको मॉबिलिटी की डेक्स्ट्रीटी की और स्टैमिना की उसमेना होगा डेक्स्ट्रीटी नहीं होगी मॉबिलिटी नहीं होगी other impairments कुछ दूसरी हानियां भी होगी such as respiratory disorders यानिके कुछ उसे सांसंबंदी disorder भी हो सकते हैं और हम इन प्रकार की एबिलिटी को physical disability भी कहते हैं physical disability में आइधर बी motor deficiency और sensory impairment उसे हम sensory impairment कहते हैं और उसे motor deficiency भी कह सकते हैं यानिके अपने किसी काम को सुचारू रूप से नहीं कर सकता यानिके उसकी motor जो efficiency है वो नहीं होगी बलकि उसकी motor deficiency होगी देखिए यह आज का topic आपक का finish याद रखिए अपने घर में जो बच्चे हैं या बड़े हैं किसी को भी अगर problem है तो उसको foreign doctor को दिखाना चाहिए और इस तरह की disability से हम बच सकते हैं अगर हम इन symptoms को जान लेंगे thank you for watching this video please subscribe my channel जाज जाद आप video देख पाएंगे अगर आप bell icon भी दबा देंगे तो thank you very much